हाई फ्रेंच लेकम बैक टिवर चैनल आम सारव शुकला है मैं मुटिवर्शना स्पिकर सिंस 2010 देश बर में कोने कोने में जाता हूँ काश्चमीर से लेकर करने आको मारी तक लोगों से जाजा कर मिल रहा हूँ और उनको लाइक में आगे बढ़ा रहा हूँ यस माइड़ फ्रेंड आज मैं बात करने के लिया हूँ कि कठिन समय में खुद को मजबूत कैसे बनाए जब हम फाइनेशल प्रॉब्लम के अंदर होते हैं परसनल प्रॉब्लम के अंदर होते हैं तो यकीन मानिया ऐसा लगता है कि हमारे साथ बहुत गलत हो रहा है ऐसा हम दीगे लेकिन यदि आप अपने आपको प्रॉब्लम से बड़ा समझते है जैकीन मानिये प्रॉब्लम को आप 4 खाने चित्र कर सकते हो मेरी बातों को समझ लिजिए ये प्रॉब्लम बड़ी नहीं है ये कठिन समय बड़ा नहीं है आपका एक्टिट्यूड आपको बड़ा आत्मक है तो आप कभी भी कठीन समय से बाहर नहीं जा पाएंगे जिस सोचे ये बुरा बगत आया है आपको कुछ सिखाने के लिए आपको बताने के लिए आपको समझाने के लिए आपको स्ट्रॉंग बनाने के लिए आया है यकीन मानिए जब आप टेनिस बॉल को जमीन पर पटकते हैं, जितना तीजी से पटकते हैं, उतना उचाई उपर जाता है Yes, my dear friend, यदि आपके जीवन में कठिन समय को ज़्यादा है, तो आपको success को ज़्यादा मिलने वाली है, जड़ा देखिए उस गुरसवार को जो अपने घोडे को बहुत सारे जटके देता है, एक race के दोरान, आप किसी भी घोडे को देखेगा, वो जुसका जो मालिक होता है बहुत तेस से उसके पटे किस्ता जिससे उसके नाप पर एक चोट सी लगती है, उस घोडे को लगता है कि मालिक बड़ा बेरहम है, उसको उसके साथ इतना अन्याय कर रहा है लेकिन मालिक की सोच ये नहीं होती है कि मैं अपने घोडे को कश्च दू बलकि उसकी ये सोच होती है, कि इसको कठिन समय पे लाकर, मैं इसको प्रिपेर करूं जिसस इस race को जीच सके यस माई योट फ्रेंट, जदी आपके जीवन में कठिन समय चल रहा है तो यकीन मानिए, जंदगी के race में इश्वर आपको जिताना चाहते हैं किसलिए positive रहे next thing, दूसरों से inspiration ले उन लोगों को देखें, जिनकी स्थिती आप से नहीं था, लेकिन उनों ने bounce back किया और अपनी जिन्दगी को जीना सिखा एक चीज हमेशा याद रखेगा, जब जिन्दगी में सब कुछ अच्छा चल रहा हो, तो उन लोगों को देखें, जिनका आप से अच्छा चल रहा है, इससे आपके जीवन में ego और घमंट नहीं आएगा लेकिन जब जिन्दगी में कुछ बुरा चल रहा हो तब compare मत करें, उस वक्त अपने से खराब कंडिशन वाले इंसान को देखें, ज़रा सूचे कि वो इंसान इतनी बिपरीध परिस्थिति में रह सकता है, तो आप क्यों नहीं रह सकते यस माइड़ फ्रेंड, लेकिन होता उल्टा है जब हमारी परिस्थितिया बिपरीथ होती है तो हम जलस करते हैं कि देखो इसका जीवन कितना बेतर है मेरा जीवन तो खराब है, और जब हमारे पास आप जूट की जंदगी दी रहे होगे, जूट का सहारा ले रहे होगे यदि जंदगी को बदलना है, तो स्रिकार करना पड़ेगा यहाँ वक्त बुरा है, समय कठीन है, मैं इससे जीटूँगा नेक्सिंग, धैर बनाए रखिए धैर आपकी सबसे बड़ी ताकत है, धैर जिस इंसान के जीवन में है वो सफलता को एक ना एक दिन जरूर पा लेता है लेकिन धैर आपकी जिंदगी के अंदर होना बहुत ही ज़रूरी है रियल प्रॉब्लम और इमिजनरी प्रॉब्लम को पहचाने आपकी नौकरी छोड़ गई, यह आपकी रियल प्रॉब्लम है लेकिन आपको नौकरी मिलेगी की नहीं मिलेगी इसके बारे में सोचते रहना यह इमिजनरी प्रॉब्लम है, जाए दूसरी नौकरी दूड़िये, आपको दूसरी नौकरी मिल सकती है आपका बिजनस में नुक्सान हो गया अब मैं उठ पाऊंगा या नहीं उठ पाऊंगा यह आपकी imaginary problem है आरे उठिये आप उठने के लिए त्यार हो जाएए आप 100% उठ कर दिखाएंगे मेरी girlfriend लुझे छोड़के चली गई यह reality वाली problem है लेकिन अभी वो आएगी जिन्देगी में आपस या नहीं आएगी या फिर मैं कोई दूसी बना पाऊंगा या नहीं बना पाऊंगा यह imaginary problem है exactly matter friend सोचने से कुछ नहीं होता है problem जो है उसका सामना करिए और आगे निकल जाएए और एक इंसान जितना real में problem में नहीं होता उससे तोधा imaginary problem में होता है सो imaginary problem में इस तक मत करें life में आगे बढ़ें next thing अपनी अच्छाईयों को पहचाने बगवान हर किसी को बहुत सारी अच्छाईय के सार इस दुनिया के अंदर दुसता है अपनी अच्छाईयों को पहचाने अपनी qualities को पहचाने और दुनिया के अंदर उतर जाए मैदान के अंदर और कुछ बड़ा कारनामा करके दिखाए बात पसंद आई है तो comment के अंदर बता दिजे और comment करिए कि आपको अगला वीडियो किस topic पर चाहिए मैज जरूले कर आपको सार उतिकला साने को थैंगा थैंगा थैंगा